Hey students, welcome to study with Deep. हमारा आज का टॉपिक है MODERN INDIAN HISTORY का वो पार्ट जिसमें अंग्रेज़ों या BRITISH या इंग्लैंड के लोगों का भारत में आगमन होगा और उसके आगे यहाँ ये लोग यहाँ पे आके क्या-क्या काम करेंगे वो सारा कुछ हम यहाँ पे देखेंगे। इससे पहले वाले जो तीन वीडियोस थे उसमें हमने देखा था कि किस तरह यूरोपियंस, पुर्तगीज़, डच ये लोग INDIA में आए थे, किस तरह भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज हुई थी और किस तरह स्टोरी बिल्डअप हुई थी, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या-क्या है ये भी सब हमने देखे थे। तो अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो I recommend you कि प्लीज़ आप पहले वो वाले वीडियोज़ देखिए ताकि एक स्टोरी आपके दिमाग में डेवलप हो सके और आपको फैक्ट्स को मेमोराइज़ करने के लिए बेवजह एफर्ट ना करना पड़े, वो ईजीली आपको मेमोराइज हो जाएं। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले please give me a thumbs up, video को लाइक करिए, लाइक करने के पैसे नहीं लगते हैं, एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकॉन को दबाइए ताकि जैसे जैसे वीडियोस अपलोड होंगे आपको नोटिफिकेशन मिलता जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। देखिए आपके सामने है ये वो वाला मैप जिसमें मैंने आपको पूरी स्टोरी भी समझाई थी किस तरह यूरोपियंस का अराइवल हुआ था INDIA में। अब तक हम देख चुके थे कि पुर्तगाल सबसे पहले भारत में आया था, उसके बाद जो नीदरलैंड के जो लोग हैं डच वो आए थे और अब आएंगे इनके पीछे पीछे ये लोग। होता क्या था, जब INDIA से ट्रेड करके पुर्तगाली जहाज ए, ये वापस लौट के जाते थे सामान से लदे हुए, तो ये बाकी के यूरोपियंस भी इनको देखते थे, तो इनके मन में भी लालच आता था कि एक ब्यूटीफुल और रिच कंट्री INDIA के साथ में हम भी ट्रेड करें जिससे हमको भी मुनाफा हो। तो एक बार एक पुर्तगीज़ जहाज सामान से लदा हुआ और लौट कर जा रहा था, तो इन ये एक समुद्री डाकू जो कि ब्रिटेन का था, ये लोग क्या है, इनका जहाजी बेड़ा बहुत डेवलप हो चुका था, तो ये समुद्र में डकैती करते थे। जो भी जहाज ट्रेड करके लौट के जा रहे होते थे उनको ये लोग लूट लेते थे। तो एक समुद्री डाकू था ब्रिटेन का जिसको कि पुर्तगीज़ जहाज को उसने लूटा रास्ते में, तो उसको पता चला कि पूरब में INDIA नाम का एक समृद्ध देश है जहाँ से वो ये सारा सामान लेकर आ रहा है। तो इनके मन में भी लालच जागा कि हम भी भारत के साथ में व्यापार करें, हम भी हिंदुस्तान के साथ में व्यापार करें और ढेर सारा मुनाफा कमाएं। तो स्टोरी यहाँ से शुरू हो जाती है BRITISH के INDIA में आने की। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। देखो सबसे पहले आप लोग स्टोरी को ध्यान से सुनिए, फिर हम देखेंगे वो फैक्ट्स जो एग्जाम में आएंगे। क्या हुआ, जब पुर्तगाली जो थे वो INDIA के साथ में बहुत ज़्यादा बेनिफिट वाला ट्रेड कर रहे थे, वो बहुत ज़्यादा मतलब बहुत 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 सारा सामान यहाँ से लेके जा रहे थे, मसाले, मलमल, रेशम, सोना, मोती, दवाएं, इनसे भरे भरे जहाज वो लेके जाते थे। तो अंग्रेजों की आंखें चकाचौंध हो जाती थी और उनके मन में लालच आता था इस मुनाफे भरे हुए व्यापार को करने का। तो 1599 में ये लोग मर्चेंट एडवेंचर्स नाम के कुछ व्यापारी थे जिन्होंने एक कंपनी बनाई, अपनी कंपनी का नाम रखा ईस्ट इंडिया कंपनी।
31 दिसंबर 1600 को ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ ने एक चार्टर द्वारा इनको पूर्व से यानी हिंदुस्तान से व्यापार करने का अधिकार दे दिया। जैसे इंडिया में मुगल एम्पायर्स फरमान जारी करते थे ना, आज्ञा पत्र, उसी तरह से इंग्लैंड में महारानी एलिजाबेथ वहाँ पे राजा रानी जारी करते थे चार्टर। तो चार्टर मिल गया इनको। 1608 में क्या होता है कि ये कंपनी भारत के पश्चिमी तट पर, देखो ये भारत का पश्चिमी तट है, यहाँ अरब सागर है या बंगाल की खाड़ी है, तो इस पश्चिमी तट पर यहाँ गुजरात है। हम मैप पूरा देख चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ पुराने वीडियोज़ में, प्लेलिस्ट में, ज्योग्राफी वाले में जाके देखिए। तो यहाँ पे है सूरत, तो ये सूरत में अपनी एक फैक्ट्री स्थापित करने की सोचते हैं। उस वक्त जो व्यापारिक केंद्र होते थे उनको फैक्ट्री के नाम से जाना जाता था, हालांकि वहाँ पे कोई प्रोडक्शन नहीं होता था, पर उसको कहते फैक्ट्री थे। अब क्या होता है 1608 में, थोड़ा सा आगे बढ़ के 1608 में एक कैप्टन हॉकिंग्स नाम का एक अंग्रेज आता है मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार दरबार में, और वहाँ पे वो शाही आज्ञा लेने के लिए वहाँ पे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ आप हमको परमिशन दे दीजिए हिंदुस्तान के साथ में ट्रेड करने की। तो जहांगीर उनको एक शाही फरमान के द्वारा पश्चिमी तट पर जो है उनको कंपनियां खोलने की कह देता है, तो उनको पश्चिमी तट पर अनेक जगह पे फैक्ट्रियां खोलने की आज्ञा मिल जाती है। लेकिन इतने से अंग्रेज संतुष्ट नहीं होते हैं। 1615 में क्या होता है, एक और सर टॉमस रो नाम का एक अंग्रेज दूत पहुंचता है मुगल दरबार में, और फिर वो परमिशन ले लेता है पूरे जो मुगल एम्पायर था उसमें हर जगह पे फैक्ट्रियां खोलने की। इसके बाद 1622 में सब कुछ धीरे धीरे चल रहा होता है, कोई इनका बहुत ज़्यादा धमाकेदार यहाँ पे आगमन नहीं हो गया था कि इनका कोई स्वागत हुआ हो, कुछ भी हुआ हो। धीरे धीरे चापलूसी कर कर के कर कर के ये अपने पैर जमा रहे थे भारत की सरजमीन पे। अब क्या होता है, यहाँ का राजा होता है चार्ल्स द्वितीय ब्रिटेन का, और उसको वो शादी करता है पुर्तगाल की राजकुमारी से। मैंने आपको बताया था ये जो देश हैं ये पास पास हैं, छोटे छोटे से देश हैं, और पुराने वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन, ये पुर्तगाल है, यहाँ की राजकुमारी कैथरीन की शादी हो जाती है यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के राजा था चार्ल्स द्वितीय उससे। कब हो जाती है? 1622 में। तो इनको क्या मिल जाता है? इनको मिल जाता है बम्बई का द्वीप दहेज में। ठीक है, बम्बई पुर्तगालियों के अधिकार में था ना, बम्बई, दमन, दीव और गोवा, तो उसमें से बम्बई मिल जाता है अंग्रेजों को दहेज में। तो अब पुर्तगालियों के पास क्या रह जाता है? गोवा, दीव और दमन। ठीक है, अब बाकी सब किसके? अंग्रेजों के हाथ में चला गया। अब इंडोनेशिया जो था ना, मैंने आपको बताया था ये इंडिया है, इंडिया के यहाँ पे नीचे इंडोनेशिया है जहाँ पे भी बहुत मसाले होते थे। ये लोग यहाँ पे आ आके, यूरोपियंस यहाँ पे आके लड़ने लगे कि हम ट्रेड करेंगे कि हम करेंगे। ठीक है, तो यूरोपियंस में BRITISH यानी कि इंग्लैंड वाले और डच यानी कि नीदरलैंड वाले, इनमें हुई यहाँ पे लड़ाई सोलह सौ चौवन से लेके सोलह सौ सड़सठ तक। ठीक है, इनमें होती थी यहाँ पे लड़ाइयाँ। ये लड़ाई तब खत्म हुई जब अंग्रेजों ने क्या किया, इंडोनेशिया के ऊपर अधिकार करना छोड़ दिया। उन्होंने डचेस से कहा कि, डच लोगों को कहा कि तुम इंडोनेशिया में करो अपना जो भी करना है तुम्हें काला पीला, और हम इंडिया में करते हैं।
तब जाके इनकी लड़ाई खत्म हुई। आगे क्या होता है, अब कहानी हम पढ़ेंगे 1600 से लेकर 1714 के बीच की, कि कंपनी के प्रभाव का धीरे धीरे कैसे विस्तार होता है। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की मामूली शुरुआत रही। शुरुआत में 1623 तक इनकी सिर्फ चार पांच जगह पे फैक्ट्रियां थी, सूरत, भड़ोच, अहमदाबाद, आगरा और मसूली पट्टनम। ठीक है, देखो यहाँ पे ये गुजरात है, यहाँ पे देखो ये सूरत हो गया, देखो सूरत में एक फैक्ट्री थी इनकी, यहाँ पे आगरा है, आगरा में फैक्ट्री थी, मसूली पट्टनम में फैक्ट्री थी, ठीक है, अहमदाबाद में फैक्ट्री थी। तो ये चार पांच फैक्ट्रियाँ इनकी यहाँ पे थीं। तो अब क्या होता है, कैसे ये व्यापार करते थे? ये केवल व्यापार नहीं करते थे, व्यापार के साथ साथ ये कूटनीति भी चलते थे, खूब चापलूसियाँ करते थे ये जो भारत के राजा थे उनकी, और मतलब पड़ता था तो युद्ध भी करते थे। एनी हाउ साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल करके ये उस जगह को कब्जा कर लेते थे जहाँ पे एक बार ये घुस जाते थे। ठीक है, कहावत है ना हिंदी में, उंगली पकड़ के पहुंचा पकड़ना, वो इनका काम था। दक्षिण भारत में इनको ज़्यादा अनुकूल परिस्थितियाँ मिली क्योंकि दक्षिण भारत में कोई भी पावरफुल एम्पायर नहीं थी। ठीक है, छोटे छोटे राजा थे, उनको कभी लालच दे के, कभी डरा के, धमका के और कभी अपनी सैन्य ताकत के बलबूते पे ये वहाँ पे अपना एंक्रोचमेंट कर लेते थे। 1611 में अंग्रेजों की दक्षिण भारत में पहली फैक्ट्री खुली थी मसूलीपट्टनम में। ठीक है, पहली फैक्ट्री खुली थी मसूलीपट्टनम में और सोलह में जल्दी ही उन्होंने शिफ्ट कर लिया मद्रास में। ठीक है, क्यों शिफ्ट कर लिया? क्योंकि वहाँ का जो स्थानीय राजा था ना, उन्होंने उसको पट्टा दे दिया कंपनी को। ठीक है, किस किस चीज़ का पट्टा दे दिया? देखो, किलेबंदी करने का, यानी कि फैक्ट्री बनाओ उसकी किलेबंदी कर लो, उसका मतलब सैनिक रख लो अपने, प्रशासन चलाओ आराम से वहाँ पे अपना खुद का, और सिक्के ढालो। इस सब की क्या ज़रूरत थी भाई, कर दी ना गड़बड़। अब क्या हुआ, और बदले में ये डिसाइड हुआ कि जो बंदरगाह था उससे जो भी चुंगी मिलेगी, जो भी रेवेन्यू मिलेगा, उसका आधा भाग राजा को दे दिया जाएगा। इस लालच लालच के चक्कर में उन्होंने अपनी जगह अंग्रेजों को दे दी। अब अंग्रेज क्या करते थे, मान लो उन्होंने ये अपनी फैक्ट्री बनाई, फिर उसके चारों तरफ वो क्या कर लेते थे, किलेबंदी कर लेते थे। ठीक है, और अपना खुद का प्रशासन चलाने लगते थे। तो एक छोटा सा किला उन्होंने बना लिया फोर्ट सेंट जॉर्ज नाम से। सबसे पहले उन्होंने ये काम किया। उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में अच्छा, एक दिलचस्प बात ये थी, एक खास बात ये थी कि भारतीय उन्हें इस देश को जीतने का खर्च खुद दें, ये चाहते थे वो, यानी कि हमारे देश में आए वो, कमाए यहाँ से, फिर उसके बाद में हमारे ही खर्चे पे हमारे ही देश में कब्जा करें, ये थी उनकी पॉलिसी। सोलह सौ अड़सठ में ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल गया देखो, पहले मैंने आपको बताया था अभी अभी कि पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से बम, जो वो था ब्रिटेन का राजा चार्ल्स द्वितीय, उसने शादी कर ली। तो पुर्तगालियों का बम्बई पे कब्जा था, तो पुर्तगालियों ने बम्बई किसको दे दिया? अंग्रेजों को। अब अंग्रेज सरकार ने क्या किया, ये बम्बई का द्वीप दे दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को। ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन की सरकार नहीं थी, वो खुद एक कंपनी थी, व्यापारियों का एक ग्रुप था। बाद में जब मतलब अपना जो होगा रिबेलियन होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उसके बाद अंग्रेज सरकार इंडिया को रूल करेगी। अभी कौन कर रही है? एक कंपनी रूल कर रही है। तो और ये बम्बई का द्वीप जैसे ही मिला इनको, कंपनी को ब्रिटेन की सरकार से, इन्होंने इसकी तत्काल किलेबंदी कर दी। ठीक है, अब क्या हुआ, बम्बई के रूप में एक बड़ा बंदरगाह मिल गया, एक बहुत ही इनको अपॉर्चुनिटी बड़ी मिल गई। क्यों? क्योंकि वहीं पे थी मराठा शक्ति का अभ्युदय हो रहा था और वो थे खतरा अंग्रेजों के लिए। आगे चल के जब हम स्टोरी पढ़ेंगे ना तो सारी स्टोरी आपको समझ भी आएगी। अब देखो, 1608 में सूरत में इन्होंने किया था, उसके बाद में 1611 में ये मसूलीपट्टनम, सूरत इंडिया में इनकी पहली फैक्ट्री थी और मसूलीपट्टनम दक्षिण भारत में इनकी पहली फैक्ट्री थी। ठीक है, उसके बाद 1633 में पूर्वी तट पर उड़ीसा में इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री बनाई। सोलह सौ इक्यावन में बंगाल का हुगली नगर, यहाँ पे बंगाल का हुगली नगर, ये इन्होंने जो यहाँ पे अपनी फैक्ट्री बनाई। फिर पटना, बालासोर, ढाका और बंगाल बिहार के अन्य स्थानों पर। अब अंग्रेजों के सपने देखो कितने बढ़ गए थे। ये चाहते थे बंगाल में एक स्वतंत्र बस्ती बसाना, भारत में राजनीतिक सत्ता स्थापित करना। ये सारे फैक्ट्स प्री प्लस मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। जब क्वेश्चन आता है कंसेप्चुअल तब, ठीक है। और कई बार फैक्ट्स के साथ में मिक्स करके भी पूछ लेते हैं जब कंबाइंड क्वेश्चंस आते हैं, जब कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, और क्या चाहते थे ये मुगलों को मजबूर करके व्यापार में अपनी मनमानी करना चाहते थे। चाहते थे कि भारतीय जो है अपना जो माल है वो तो हमको सस्ता बेचते हैं अपना कच्चा माल, और फिर हमसे महंगा माल खरीदें। ठीक है, बेवकूफ़ समझा था इन्होंने और बेवकूफ़ बनाया इन्होंने। फिर क्या हुआ, और जो प्रतिद्वंदी थे, अब इनके बाद फ्रांसीसी आएंगे, डैनिश आएंगे, पहले से डच और पुर्तगाली हैं, तो इन सबको भारत के व्यापार से आउट किया जाए, ये ये लोग चाहते थे। कंपनी का व्यापार भारतीय राजाओं की नीति से स्वतंत्र रहकर, मतलब वो राजाओं की बात नहीं मानना चाहते थे, अपना खुद का अपनी अपनी चलाना चाहते थे। और ये चाहते थे कि भारत का सारा राजस्व उनको मिले, सब कुछ वो एकदम लूटने के इरादे से आए थे। अब थोड़ा सा अंग्रेज वर्सेस मुगल का बैकग्राउंड देख लेते हैं। देखो, मुगल थे बहुत ज़्यादा पावरफुल, अंग्रेजों ने समझा उनको कम, और उन्होंने क्या कर दिया, हुगली को कर दिया तहस नहस युद्ध करने के इरादे से 1686 में। तो क्या हुआ, मुगल एम्परर था शक्तिशाली औरंगजेब, उसने इनको बुरी तरह पीटा, इनको सब जगह से भगा दिया, बंगाल से इनको खदेड़ दिया, सूरत, मसूलीपट्टनम, विशाखापट्टनम से इनको भगा दिया पीट के, और बम्बई में इनका जो किलेबंदी थी उस पर डाल दिया घेरा। अब आ गए ये लोग आफत में, और ये थे एक नंबर के चापलूस, ये पड़ गए मुगल बादशाह के पैरों में, उनके दरबार में पहुंच गए और उनसे मांगी माफ़ी। उन्होंने उनसे कहा कि हमने जो अपराध किए हैं उनके लिए हमें क्षमा किया जाए, और मुगल बादशाह को आ गई दया और इनको कर दिया माफ़, एक लाख पचास हज़ार का जुर्माना लेकर।
ये हुई पूरी कहानी और फिर से दे दी इनको व्यापार करने की छूट, कर दी एक बड़ी मिस्टेक। औरंगज़ेब तो पावरफुल था, लेकिन उसके बाद में क्या हुआ, जो राजा आए, जो मुगल एम्परर थे, वो इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, इतने ज़्यादा काबिल नहीं थे और छोटी छोटी शक्तियाँ इस्टेब्लिश हो गई, छोटे छोटे राज्य बन गए, उनको अंग्रेज़ों ने आसानी से बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ा उनको कब्जा करने के लिए। सोलह सौ अट्ठानवे में सुतानुटी, कालिकाता और गोविंदपुर की वापस से इनको पट्टा मिल गया और इन्होंने वहाँ पे फोर्ट विलियम नाम का एक किला बनाया जो आगे चल के कलकत्ता बना। किला, किले के आसपास नगर बसा लिया, अपने जो है व्यापार के उद्देश्य से लोगों को बसाना स्टार्ट कर दिया, वो बड़ा होता गया और वो एक बड़ा नगर कलकत्ता कालांतर में बन गया। 1717 में BRITISH सम्राट थे, सॉरी मुगल सम्राट थे फर्रुखसियर, उनसे कंपनी ने चापलूसी कर करके एक फरमान प्राप्त कर लिया, ठीक है। और क्या फरमान था कि सोलह सौ इक्यानवे में जो उनको विशेषाधिकार मिले थे वो सारे उनको गुजरात से लेके दक्कन तक भी प्रदान कर दिए गए। लेकिन अब तक क्या हुआ था, फर्रुखसियर इतना पावरफुल जो है सम्राट नहीं था जितना औरंगजेब था। तो बंगाल पे मुर्शिद कुली खान और अलीवर्दी खान जैसे शक्तिशाली राजा शासन कर रहे थे। तो इन्होंने अंग्रेजों के व्यापार पर कड़ा नियंत्रण स्थापित किया, उनको विशेषाधिकारों का दुरुपयोग नहीं करने देते थे, किलेबंदी नहीं करने देते थे, नगर पर स्वतंत्र व्यापार नहीं करने देते थे और ईस्ट इंडिया कंपनी अब नवाब की एक जमींदार होकर रह गई थी। लेकिन फिर भी इनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं पूरी नहीं हो पा रही थी इस टाइम, क्योंकि बंगाल के नवाब बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, लेकिन इनका व्यापार बहुत ज़्यादा बढ़ गया। 1708 में जो इनका पाँच लाख पाउंड का व्यापार था वो 1740 में पहुंच गया एक करोड़ उनासी लाख, सॉरी ये पहुंच गया सत्रह करोड़ पचानवे हज़ार पाउंड तक। <clears throat> उसके बाद में क्या होता है, मद्रास, बम्बई और कलकत्ता, ठीक है, यहाँ पे भी अंग्रेज बस्तियाँ विकसित हो गई और ये बड़े बड़े शहर बनने लगे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा व्यापारी आने लगे क्योंकि मुगल जो मुगल राज्य था वो कमज़ोर हो रहा था, व्यापारियों के लिए अपॉर्चुनिटी कम हो रही थी, तो वो अंग्रेजों की तरफ जो है वो अपना मतलब बायस्ड होते जा रहे थे कि भाई हो सकता है यहाँ पे हमको व्यापार की ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिले। जनसंख्या बढ़ रही थी इन नगरों की, मद्रास की जनसंख्या हो गई थी तीन लाख, कलकत्ता की दो लाख, बम्बई की सत्तर हज़ार, ठीक है। अच्छा, सोलह सौ जो का जो चार्टर था जो महारानी एलिजाबेथ ने दिया था, उसमें केप ऑफ गुड होप के पूर्व में जो व्यापार था उसका एकाधिकार मिला था ईस्ट इंडिया कंपनी को पंद्रह सालों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंपनी थी ना वो एक बंद निगम या इजारेदारी जैसी थी। इजारेदारी में क्या होता है, एक किसी को मतलब कॉन्ट्रैक्ट दे दिया कि भाई तुम यहाँ से यहाँ यहाँ से टैक्स तुम वसूलोगे, तो ऐसे ही उन्होंने पूर्व के व्यापार का जो विशेषाधिकार था वो दे दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है। भारत में कंपनी की फैक्ट्री एक किलाबंदी क्षेत्र होती थी, किलाबंदी का वो लोग ले लेते थे अधिकार, वहाँ पे वो बनाते थे गोदाम, दफ्तर, कंपनी के कर्मचारियाँ कर्मचारी रहते थे उसके अंदर, ठीक है, उनके घर होते थे, उनकी फैमिलीज़ को भी रखते थे वो लोग अपनी, ठीक है। यहाँ पे कोई भी उत्पादन नहीं होता था, वो केवल सामान खरीदते थे और बेचते थे, ठीक है। कम जो कंपनी के कर्मचारी थे उनको वेतन बहुत कम मिलता था, उनकी वास्तविक आमदनी का स्रोत क्या होता था, उनके हमारे इंडिया के अंदर जो व्यापार वो लोग करते थे ना, मतलब दो नंबर का काम जो करते थे, वो उनका मतलब चार्टर जो फरमान मिला है उसमें विशेषाधिकार किसको मिला है? कंपनी को। लेकिन ये अंग्रेज क्या करते थे, ये बोलते थे हमको भी मिला है विशेषाधिकार, और ऐसे वो दो नंबर का यहाँ पे ट्रेड करते थे। और इसी आमदनी के लिए, इसी दो नंबर की आमदनी के लिए, इसी रिश्वतखोरी के लिए जो कंपनी के कर्मचारी थे वो भारत आने के लिए लालायित रहते थे। वो मरते थे कि इंडिया से कब, इंडिया में अगर हमको पोस्टिंग मिल जाए तो हम इतना सारा फ़ायदा उठा लेंगे। लेकिन भारत और यूरोप के बीच में जो व्यापार करने का अधिकार था, इंडिया इंडिया में तो कर लेते थे कंपनी के व्यापार जो कर्मचारी थे। देखो कंपनी तो दे रही है उनको इतनी कम सैलरी, और ये दो नंबर की कमाई से हुए जा रहे हैं अमीर, लेकिन यूरोप के साथ व्यापार कौन करेगा? ईस्ट इंडिया कंपनी ही करेगी। ये सारी स्टोरी थी। एक पिक में हम देख लेते हैं कि शुरुआत कहाँ से करी इन्होंने। ये इनके जो देखो आगरा, सूर, सबसे पहले सूरत में आई है सूरत, उसके बाद में ये मसूलीपट्टनम, चेन्नई, हुगली, कोलकाता और आगरा, यहाँ पे ये लोग धीरे धीरे करके ये लोग बढ़ते गए, ऐसा हुआ। तो ये पूरी केवल स्टोरी थी। एग्जाम ओरिएंटेड फैक्ट्स हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, तो आप बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इस सारी स्टोरी को आप ध्यान से सुन के अपने दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि आजकल एग्ज़ाम का ट्रेंड ये है कि क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं, क्वेश्चन आते हैं कॉन्सेप्ट प्लस फैक्ट के। अब ट्रेडिशनल एग्जाम्स की तरह नहीं कि फैक्ट पूछ लिया डायरेक्ट और आपका एग्ज़ाम क्लियर हो गया। सो गाइज ये पूरी स्टोरी जो है वो हो चुकी है, और आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर कोई भी स्टूडेंट्स जिसको स्टैंडर्ड कंटेंट की ज़रूरत हो वहाँ तक मेरा वीडियो शेयर करिए ताकि किसी स्टूडेंट की मदद हो सके। Thanks for watching, have a nice day.